हेलो, जय श्री कृष्ण। देखिए हमारा कितना सुंदर स्लीव बना हुआ है। चलिए हम इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। देखिए सात इंच मैं नीचे के लिए ले ली हूँ बॉर्डर के लिए। इस तरह से सात इंच में हम टिक लगा लेंगे और एक एक इंच में हम टिक लगा लेंगे इधर किनारे से, बाजू से। और ऊपर के साइड भी हम बराबर एक एक इंच में निशान लगा लेंगे और इसे बीचों बीच हम मिलाते जाएंगे इस तरह से। और ऊपर का हम cutting करके निकाल लेते हैं और बीचों बीच एक और लाइन खींच लेंगे और इसे हम पलटी करके छाप लेंगे। इससे हमारा समय बच जाएगा। और देखिए इस तरह से हम बराबर निशान लगा लेंगे फिर से। ये जो लाइन है जो बना हुआ है इसमें हमें सिलाई करना है डिज़ाइन के लिए। इसे हम बाजू में रख लेते हैं अब। देखिए इस तरह से। और ऊपर के लिए भी हम सात इंच ले रहे हैं जो हमारा पफ बनेगा। हम दूसरा डिजाइन से हम पफ बना रहे हैं। देखिए इस तरह से हम दो इंच नीचे लेंगे, इस तरह से दो इंच हम नीचे लेंगे और इस तरह से हम निशान लगाने, तिरछा निशान लगा लेंगे और इस तरह से हम राउंड में दे देंगे। ऊपर का हल्का सा गहरा कर लेंगे, इस तरह से हल्का सा गहरा कर लेंगे। चलिए cutting कर लेते हैं। देखिए इस तरह से मैं cutting कर ली हूँ। चलिए सिलाई कर लेते हैं। देखिए जो लाइन बना हुआ है इसमें हम पतली पतली से सिलाई करेंगे। देखिए मैं किस तरह से सिलाई कर लेती हूँ। इस तरह से हम बारीक बारीक सिलाई कर लेंगे। पूरे लाइन में हम पतला पतला सा सिलाई कर लेंगे। सादा सिंपल भी बना सकते थे, पर इस तरह से बनेगा तो और भी प्यारा लुक आएगा, बहुत ही प्यारा लगेगा। तो इसलिए हम थोड़ा सा और मेहनत करते हैं और इस तरह से डिजाइन करके हम स्लीव बनाते हैं। ठीक है, बनने के बाद देखिएगा कितना प्यारा लगेगा। अब हम नीचे का फोल्ड कर लेते हैं, नीचे का बॉर्डर को हम फोल्ड कर लेते हैं। इस तरह से दो बार फोल्ड करके हम सिलाई कर लेंगे।
बहुत ही प्यारा स्लीव हमारा बन के तैयार होगा। आप मेरे चैनल पर नए हो तो लाइक सब्सक्राइब करिएगा। ठीक है, देखिए इस तरह से बन गया है। अब हमें क्या करना है, इस तरह से हम तिरछा cutting करेंगे। ध्यान देना कि हम जो नीचे का है वो नीचे डाउन करके cutting कर रहे हैं और जो ऊपर का था वो उसे ऊपर cutting करे हैं, ताकि दोनों बराबर फिट हो। इस तरह से, इस तरह से बीचों बीच सेंटर मिलाते हुए हम पहले बीचों बीच इस, इस पार का सिलाई करेंगे। देखिए चुनट में किस तरह से लगा रही हूँ। फिर हम उधर दूसरी तरफ और करेंगे तो हम पलटी कर लेंगे उसका चुन्नट का रूट। इस तरह से हमारी ओर चुन्नट लगाते जाएंगे। देखिए मैं इस तरह से चुन्नट लगा रही हूँ अभी। फिर बाद में सेंटर के बाद से हम उसका रूट चेंज कर देंगे। इस तरह से हम कंप्लीट कर लिए हैं। देखिए मैं पलटी करके दिखाती हूँ। देखिए पलटी करके इसके बाद इसे नाप लेंगे, जी हाँ, जहाँ तक चुन्नट नहीं लगा हुआ है। लग, उसके बाद उतने ही दूर हम दूसरी ओर भी छोड़ेंगे इस तरह से, और इस तरह से वहीं तक सिलाई करके हम चुन्नट का दिशा बदलेंगे इस तरह से। अब हम उस पार लगाते हुए चुन्नट फिट कर लेंगे। देखिए हमारा चुन्नट लग के तैयार होने वाला है। देखिए इस तरह से बना हुआ है। अब हम ऊपर का भी उसी प्रकार से चुन्नट करेंगे। उसका दिशा देख लेंगे कि किस प्रकार से किस तरफ का हुआ है और उसे बराबर मिलाते हुए हम पूरा चुन्नट लगा लेंगे। ठीक है, इससे क्या है कि बहुत अच्छा लगेगा। एक ही दिशा में चुन्नट रहेगा तो फ्रिल जो बनेगा वो बहुत प्यारा लगेगा। अलग-अलग दिशा में लगाएंगे तो अच्छा नहीं लगेगा, इसलिए हम उसे देखते हुए एडजस्ट करते हुए हम अपना चुन्नट पूरा कर लेंगे। सेंटर के बाद से हमारा ऊपर का भी दिशा चेंज हो जाएगा। देखिए पूरा मिलाते हुए हम जमा लेंगे। देखिए हमारा बीचों बीच सेंटर आ गया है। अब हम दिशा बदलेंगे, अब इस पार से उस पार लगा लेंगे। आपको देख के समझ में आ रहा होगा मैं किस तरह से अपने हाथों को घुमा रही हूँ।
देखिए हमारे ऊपर का भी सिलाई होके कंप्लीट होने वाला है। देखिए कंप्लीट हो गया है, किस तरह से बना हुआ है। इसे हम किनारे से तिरछा cutting कर लेंगे और हम एक लेस लगा लेंगे, इससे और भी प्यारा लुक आएगा। हम इसे इसमें दो सौ बटन भी लगाएंगे। देखिएगा कि मैं कहाँ पे सौ बटन लगा रही हूँ। और भी हेवी कर सकते हैं डबल लेस वगैरह लगा के, पर मैं इतने ही हेवी कर रही हूँ, आप और भी लगा सकते हैं। दो सौ बटन लगा लेंगे सेंटर में बीचों बीच। आप मेरे चैनल पे नए हो तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। देखिए इसे हम पूरा आस्तीन लग बना के दिखाती हूँ मैं आपको। देखिए अब कितना प्यारा लुक आ रहा है। देखिए कंप्लीट बन बन के तैयार है। कितना प्यारा, कितना सुंदर लग रहा है। Thank you for watching. Like subscribe ज़रूर करिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद आपका।